Good evening everyone and welcome to all of you. Zakir New English Teacher के सभी एस्पायरेंट का मैं Zakir Ali English Grammar Practice set में बहुत बहुत स्वागत करता हूं फ्रेंड। आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज बहुत ही बेहतरीन प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूं सिर्फ आपके लिए। फ्रेंड, आपसे एक बार रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, लाइक करें, वीडियो पसंद आए तो एक कमेंट ज़रूर करें और फ्रेंड शेयर करें। ठीक है फ्रेंड, तो वीडियो शुरू करने से पहले एक बार फिर से आने वाले जो नया वर्ष है, मैं उसकी आपको ढेर सारी शुभकामनाएं, बधाइयाँ, मुबारकबाद दे रहा हूँ friend. Happy new year friend. ठीक है फ्रेंड, चलिए बिना किसी देरी के सबसे पहला क्वेश्चन आपकी अपनी स्क्रीन पर देखिए friend. The salt spray has gradually dead dash the bridge. क्या होगा फ्रेंड? स्पॉइल्ड होगा, राबेज्ड होगा, डेमोलिश्ड होगा, इरोडेड होगा। क्या होगा फ्रेंड? देखिए फ्रेंड, हम इसके सभी ऑप्शन पर चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं स्पॉइल्ड की। देखिए फ्रेंड, स्पॉइल्ड मीन्स होता है ख़राब। स्पॉइल्ड का मीनिंग होता है ख़राब। आप इसे डिफेक्टिव भी कह सकते हैं, डिफेक्टिव भी कह सकते हैं ऐसे आप, प्रिजुडाइज भी कह सकते हैं इसे, प्रिजुडाइज्ड। इसे फ्रेंड डोटी भी कह सकते हैं, डोटी। इसे फ्रेंड परवर्टेड, परवर्टेड भी कह सकते हैं फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, अगला इसका ऑप्शन है रावेज्ड। इसका अगला वर्ड है फ्रेंड रावेज्ड। तो अब हम रावेज्ड के बारे में चर्चा कर लेते हैं फ्रेंड। देखिए रावेज को आप, रावेज का जो हिंदी मीनिंग है वो है तबाह। क्या है फ्रेंड? तबाह। इसको आप डिस्ट्रॉय कह सकते हैं, डिस्ट्रॉय। इसको आप फ्रेंड डेसीमेट कह सकते हैं फ्रेंड। डिबाउच एक वर्ड है, डिबाउच, डिबाउच कह सकते हैं फ्रेंड। डिलापिडेट एक वर्ड है फ्रेंड, डिलापिडेट। ठीक है फ्रेंड, अगला इसका वर्ड है एक डेमोलिश्ड। डेमोलिश्ड का अर्थ होता है तबाह करना, बर्बाद कर देना। तो इसका, इसका एक वर्ड होता है फ्रेंड पल्वराइज, स्कपर, स्कपर भी कहते हैं उसे फ्रेंड। इसे डिवास्टेट भी कहते हैं, डेवास्टेट। ठीक है फ्रेंड, इसका अगला वर्ड है एरोडेट। एरोडेट का अर्थ होता है घिसना या ख़त्म करना। इसको आप जीना भी कह सकते हैं, जीना, इसे घिसना कहते हैं फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, जीना। कैंकर भी बोल सकते हैं इसे, कैंकर। ल्यूकी, ल्यूकी डेट भी कहते हैं। मैंगल एक बर्ड है, बहुत प्यारा बर्ड है मैंगल, इसके लिए मैंगल भी कह सकते हैं फ्रेंड। एब्रेड एक बर्ड है, एब्रेड। एक बर्ड है फ्रेंड डेसीपेट। ठीक है फ्रेंड, तो इसके हमने चारों ऑप्शन पर चर्चा कर ली। अब फटाफट बताइए, the salt spray has gradually the bridge, इसमें कौन सा सटीक आंसर होगा? जी हाँ फ्रेंड, देखिए जो साल्ट यानी नमक का जो स्प्रे है वो ब्रिज को क्या करेगा, स्पॉइल्ड कर देगा। ठीक है, तो A is the right answer, इसका जो राइट आंसर होगा वो बिल्कुल ए होगा। ठीक है फ्रेंड, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं आपकी अपनी स्क्रीन पे गाइस, तो देख लीजिए। The volcanic dash was the cause of great devastation. क्या आएगा फ्रेंड, आउटबस्ट, एरप्शन, इरोजन या मूवमेंट? क्या आंसर होगा फ्रेंड? क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर क्या होगा? देखिए फ्रेंड, आउटबस्ट का अर्थ होता है विस्फोट, और विस्फोट क्या होता है फ्रेंड? विस्फोट। ठीक है फ्रेंड, आउटबस्ट का मीनिंग होता है विस्फोट, विस्फोट। ठीक है फ्रेंड, इस आउटबस्ट को इंग्लिश में कहते हैं एक्सप्लोरेशन, एक्सप्लोशन। इसे एरप्शन भी कहते हैं फ्रेंड, एरप्शन, एरप्शन। फ्रेंड इसे प्लोजन भी कहते हैं, प्लोजन, प्लोजन। ठीक है फ्रेंड, इसे आप आउटब्रेक भी कह सकते हैं, आउटब्रेक। इसे फ्रेंड डिटोनेशन भी कहते हैं, डिटोनेशन। ठीक है फ्रेंड, अगला वर्ड है इरप्शन। तो जो इसके मीनिंग है आउटबस्ट के, वही, अ, इरप्शन की मीनिंग होंगी फ्रेंड, इसका भी अर्थ विस्फोट ही होता है। इसका अगला वर्ड है फ्रेंड इरोजन। तो इरोजन का अर्थ होता है कटाव। कटाव क्या होता है फ्रेंड? कटाव। इसे आप कट कह सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। इसे आप सीजन भी कह सकते हैं, हैक कह सकते हैं, हैक, लॉप कह सकते हैं, एल ओ पी लॉप, इंटरसेक्शन कह सकते हैं फ्रेंड इसे, इंटरसेक्शन, ठीक है फ्रेंड। इसका अगला वर्ड है मूवमेंट। मूवमेंट का अर्थ होता है आंदोलन। क्या होता है? आंदोलन। अब आंदोलन को आप एजिटेशन कह सकते हैं, एजिटेशन। इसे कैंपेन भी कह सकते हैं फ्रेंड, कैंपेन। इसे टेम्पो भी कह सकते हैं फ्रेंड, टेम्पो। इसे र्यूज, आर यू ऐसी र्यूज भी कह सकते हैं फ्रेंड। फ्रेंड इसे डिमीनर, डी मीनर कह सकते हैं फ्रेंड। फ्रेंड इसे प्ले गेट भी कह सकते हैं, प्ले गेट, ठीक है फ्रेंड। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? The volcanic dash was the cause of great devastation. तो क्या होगा फ्रेंड, इसका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर होगा इरप्शन। जी हाँ friend, eruption is the correct one. The volcanic eruption was the cause of great devastation, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी अपनी स्क्रीन पर friend. It was impossible to impossible to recover the victim bodies as the place of the accident was. तो इसका फ्रेंड राइट आंसर क्या होगा? देखिए फ्रेंड, देखिए इनएक्सेसिबल का अर्थ होता है पहुंच से बाहर। क्या होता है फ्रेंड? पहुंच से बाहर, पहुंच से बाहर, ठीक है फ्रेंड। इसे आप एब्स्ट्रूस कह सकते हैं, एब्स्ट्रूस कह सकते हैं, इम्पल्पेबल कह सकते हैं, इम्पैल्पेबल कह सकते हैं इसे, इम्पैसेबल कह सकते हैं फ्रेंड, पैसेबल, इम्पैसेबल भी कह सकते हैं फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, अगला है मार्सी। <coughs> मार्सी का अर्थ होता है कीचड़दार। इसका अगला है डिस्टेंस, डिस्टेंस, डिस्टेंट दूरी। ठीक है, दूरी को आप अपार्ट कहते हैं, अपार्ट कह सकते हैं। डिस्टल एक बहुत ही प्यारा वर्ड दू, दूरी के लिए होता है डिस्टल। रिमोट, रिमोट भी कह सकते हैं फ्रेंड दूरी के लिए। ठीक है, अगला वर्ड है फ्रेंड रॉकी। तो रॉकी को हम चट्टान का भाग कह सकते हैं, चट्टान का, तो इसे स्टोनी कह सकते हैं, चट्टान का स्टोनी। स्किनी भी कह सकते हैं इसे फ्रेंड, स्किनी। तो इनमें से राइट आंसर कौन सा होगा? ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। आप किसके साथ जाएंगे क्वेश्चन नंबर तीन में? जी हाँ फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर तीन में हम जाएंगे ए के साथ। A is the right answer. It was impossible to recover the victim bodies as the place of the accident was inaccessible. ठीक है फ्रेंड, यहाँ क्या होगा? इनएक्सेसिबल आएगा। A is the right answer. अगला क्वेश्चन आपकी अपनी स्क्रीन पर। In order to maintain good health one should eat a diet. तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड? और रिच होगा, रिच होगा, स्पाइसी होगा, बैलेंस्ड होगा या साल्टी होगा। देखिए रिच का अर्थ होता है धनी, रिच का अर्थ होता है धनी, धनी। इसका एक और मीनिंग होता है वेस्टर्न। क्या होता है फ्रेंड? वेस्टर्न। बहुत ही प्यारा मीनिंग है रिच का। ठीक है फ्रेंड, दूसरा स्पाइसी, स्पाइसी मसालेदार। तो अगर आप मसालेदार हैं तो इसे आप टार्ट कह सकते हैं, टार्ट। एक्रिड भी कह सकते हैं इसे, एक्रिड। इसे मैरिनेटेड भी कह सकते हैं, मैरिनेटेड। इसे फ्रेंड पेनिट्रेटिंग भी कह सकते हैं, पेनिट्रेटिंग भी कह सकते हैं फ्रेंड। फ्रेंड स्पाइसी का जो मीनिंग होता है वो मसालेदार होता है। ठीक है, अब देखिए बैलेंस्ड, बैलेंस का तो आपको पता ही है संतुलन, इसको आप स्टडी भी कह सकते हैं, स्टडी, स्टडी। इक्विप, इक्विपोने फ्रेंड, इसे आप, इसे आप इक्यू पॉन्डिरेट भी कह सकते हैं, इक्विपॉन्डिरेंट। ठीक है फ्रेंड, अगला वर्ड है साल्टी। साल्टी का अर्थ होता है नमकीन। अगला वर्ड है साल्टी, इसका अर्थ होता है नमकीन। ठीक है फ्रेंड, तो आप इसे सेलाइन भी कह सकते हैं फ्रेंड, सेलाइन। स्टिम्युलेटेड भी कह सकते हैं फ्रेंड, स्टिम्युलेट, इसे स्टिम्युलेंट भी कह सकते हैं। इसे फ्रेंड एग्राबेटिंग, एग्राबेटिंग भी कह सकते हैं, प्रोवोकेटिव भी कह सकते हैं फ्रेंड, इसे प्रोवोकेटिव भी कह सकते हैं फ्रेंड इसे। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ए बी सी डी क्या होगा? जी हाँ फ्रेंड, इसका राइट आंसर होगा सी, बैलेंस्ड। ठीक है, in order to maintain good health one should eat a balanced diet. ठीक है फ्रेंड, तो C is the right answer. Next question पे चलते हैं आपकी अपनी स्क्रीन पर। As a result of as a result of that dash many unsuitable candidates were selected for the posts. तो क्या आएगा friend? Tolerance, favouritism, humility, weakness. तो देखिए हम इसके एक एक वर्ड पर चर्चा कर लेते हैं फ्रेंड। टॉलरेंस का अर्थ होता है सहनशीलता। टॉलरेंस का अर्थ होता है सहनशीलता। आप इसे सहनशीलता, ठीक है फ्रेंड, इसे आप कैथोलिसिटी भी कह सकते हैं, कैथोलिसिटी। इसे फॉरगिवनेस भी कह सकते हैं, फॉरगिवनेस। इसे सफरेंस, इसे आप सफरेंस भी कह सकते हैं। हार्डीनेस एक बहुत ही प्यारा वर्ड है इसके लिए, हार्डीनेस। एक्सेप्टेंस भी कह सकते हैं फ्रेंड। ठीक है, तो अगला वर्ड है हमारा, <coughs> सॉरी, अगला हमारा वर्ड है फेवरेटिज्म। फेवरेटिज्म का अर्थ होता है पक्षपात, तो इसे, इसका अर्थ होता है पक्षपात। इसे आप बियास भी कह सकते हैं। इसे पार्टी, एक प्यारा वर्ड है, पार्टियलिटी भी कह सकते हैं फ्रेंड। इसी को आप डिक्रिमिनेशन एक वर्ड आता है इसके लिए, ये कह सकते हैं। इनविंसिबिलिटी भी कह सकते हैं फ्रेंड, इन विंसी, इनविंसिबिलिटी भी कह सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद ह्यूमिलिटी। ह्यूमिलिटी का अर्थ होता है फ्रेंड विनम्रता। ह्यूमिलिटी का अर्थ होता है विनम्रता, विनम्रता। ठीक है फ्रेंड, इसको आप डेली कोसी कह सकते हैं friend, delicacy, sorry delicacy. Modesty भी कह सकते हैं इसे, मॉडेस्टी फ्रेंड। इसे आप डी म्यूरनेस, डीम्यूरनेस भी कह सकते हैं फ्रेंड। इसके लिए एक वर्ड आता है फ्रेंड, रेफरी में रिफाइनमेंट फ्रेंड, रिफाइनमेंट ये कह सकते हैं आप। ठीक है फ्रेंड, अगला है वीकनेस। वीकनेस का अर्थ होता है कमजोरी। तो इस कमजोरी, इस कमजोरी को आप एटोनी, एटोनी कह सकते हैं फ्रेंड। एक्रेटिया या एक्रेसिया भी कह सकते हैं इसे फ्रेंड। कैचेक्सिया, कैचेक्सिया भी कह सकते हैं फ्रेंड, कैचेक्सिया। ठीक है फ्रेंड, इसे डिबिलिटी भी कह सकते हैं, डी बी टी कह सकते हैं। इम्बेसिलिटी भी कहते हैं फ्रेंड इसे, एम बी सिलिटी भी कहते हैं फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, इसके लिए फ्रेंड आप फीबल, फीबलनेस भी कह सकते हैं आप, फ्रेलिटी भी कह सकते हैं इसके लिए आप फ्रेंड, फ्रेलिटी। इसे इनर्वेशन भी कह सकते हैं फ्रेंड, इसके लिए इनर्वेशन, इनर्वेशन भी एक वर्ड है फ्रेंड, आप कह सकते हैं फ्रेंड। प्लेसिडिटी, प्लेसिडिटी भी एक वर्ड है इसके लिए फ्रेंड, कह सकते हैं वीकनेस, कमजोरी के लिए। तो फ्रेंड अब इसमें ए बी सी डी कौन सा राइट आंसर होगा? As a result of that dash <coughs> many unsuitable candidate were selected for the post.
तो इसका right answer question number five में राइट आंसर क्या होगा? देखिए फ्रेंड, फेवरेटिज्म आएगा यहाँ पर, पक्षपात। क्या आएगा यहाँ पर फ्रेंड? पक्षपात। जी हाँ friend, B is the right answer. ठीक है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, there are several ways of the price at which a product product can be marketed. तो क्या आएगा फ्रेंड? अराइविंग आएगा friend, arriving, thinking, determining, determining, noticing. क्या आएगा फ्रेंड? देखिए अराइविंग का अर्थ होता है पहुंचना, इसे आप रीच कह सकते हैं, रीच, अटेन कह सकते हैं फ्रेंड। ठीक है, दूसरा वर्ड है थिंकिंग। थिंकिंग का अर्थ होता है सोच, इसको आप कंसीडर कॉन्सिडरेट कह सकते हैं, कॉन्सिडरेशन कह दो। ठीक है, माइंड कह सकते हैं आप इसे। इसके बाद है डिटर्मिनिंग फ्रेंड, अगला वर्ड है डिटरमाइनिंग या डिटर्मिनिंग, तो इसको आप निर्धारण, ये वर्ड है डिटर्मिनिंग, तो इसका अर्थ हो सकता है निर्धारण, निर्धारण। ठीक है फ्रेंड, इसे आप एक्स एक्सप्लेनेटरी नेटरी कह सकते हैं फ्रेंड, रिप्रेजेंटेशन कह सकते हैं फ्रेंड, करेक्टराइजिंग कह सकते हैं इसे। इसका अगला अगला जो वर्ड है फ्रेंड वो नोटिसिंग है। नोटिसिंग का अर्थ होता है देख रहा, तो देख रहा इसको आप इन्फॉर्म कह सकते हैं, इन्फॉर्म, रिपोर्ट कह सकते हैं फ्रेंड, अप्राइज कह सकते हैं फ्रेंड, अप्राइज, हेराल्ड कह सकते हैं फ्रेंड, हेराल्ड। ठीक है फ्रेंड, इसको नोटिफाई भी कह सकते हैं फ्रेंड, नोटिफाई, परसीव कह सकते हैं फ्रेंड, परसीव, स्क्रूटिनाइज कह सकते हैं फ्रेंड, स्क्रूटनी, स्क्रूटिनी या स्क्रूटिनाइज कह सकते हैं फ्रेंड। तो अब इसका राइट आंसर क्या होगा? ए बी सी डी क्या कौन सा होगा फ्रेंड? क्वेश्चन नंबर सिक्स में आप किसके साथ जाएंगे? जी हाँ फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर सिक्स में आप जाएंगे सी के साथ। जी हाँ friend, there are several ways of determining the price at which a product can be marketed. ठीक है फ्रेंड, तो C is the right answer. Next question आपकी अपनी स्क्रीन पर, although they are not rich they always wear dash dash cloth. तो क्या आएगा फ्रेंड? रिस्पेक्टफुल आएगा, रिस्पेक्टफुल आएगा, रिस्पेक्टिव आएगा, रिस्पेक्टेबल आएगा या रिस्पेक्टेड आएगा। क्या आएगा? क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर क्या होगा? देखिए फ्रेंड, हम एक एक वर्ड पे इसकी चर्चा करेंगे। रिस्पेक्टफुल का अर्थ होता है विनीत। क्या होता है फ्रेंड? विनीत। ठीक है फ्रेंड, अब यहाँ रिस्पेक्टफुल का जो मीनिंग है वो है विनीत। इसको आप ट्रस्टफुल भी कह सकते हैं, ट्रस्टफुल। इसे रिवरेंट भी कह सकते हैं, रिवरेंट। इसे बेनिरेशन कह सकते हैं फ्रेंड, बेनिरेशन। ठीक है फ्रेंड, इसे सुपरफिशियल भी कह सकते हैं, सुपरफिशियल भी कह सकते हैं, डिफरेंशियल भी कह सकते हैं। एक वर्ड होता है फ्रेंड इसके लिए डिफरेंशियल, डिफ, डिफरेंशियल। ठीक है फ्रेंड, अगला वर्ड है हमारा रिस्पेक्टिव। रिस्पेक्टिव का अर्थ होता है संबंधित। इसे आप संबंधित होता है, संबंधित। ठीक है फ्रेंड, तो संबंधित को आप रिलेटेड कह सकते हैं, रिलेटेड। कौन सी कंसर्न कह सकते हैं, कंसर्नेट वर्ड है, कंसर्नेट कह सकते हैं फ्रेंड। फ्रेंड एक और वर्ड है इसके लिए अफाइंड। अफाइंड भी है, सेपरेट भी है फ्रेंड, सेपरेट। ठीक है फ्रेंड। फ्रेंड इसके लिए एक वर्ड है फॉर्चूनेट। फ्रेंड फॉर्चूनेट है इसके लिए एक वर्ड, फॉर्चूनेट। ठीक है फ्रेंड, अगला वर्ड है रिस्पेक्टेड। तो रिस्पेक्टेड का अर्थ होता है सम्मानित। सम्मानित को आप हॉलिज्म भी कह सकते हैं, हॉलिज्म। इंटीग्रिटी भी कह सकते हैं फ्रेंड, इंटीग्रिटी भी कह सकते हैं फ्रेंड। ठीक है, तो अब इनका जो राइट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा, क्या होगा? तो फटाफट आप बताइए। जी हाँ फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर सेवन का जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा C. C is the right answer, respectable. ठीक है friend, although they are not rich they always be a respectable cloth. ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी अपनी स्क्रीन पर। After a recent mild paralytic attack, his movements are dead as restricted, restricted. Otherwise, he is still very active. Entirely, nowhere, not slightly. तो देखिए इंटायरली का अर्थ होता है पूरी तरह से, पूरी तरह से। ठीक है, नोवेयर का मतलब होता है कहीं भी नहीं, कहीं भी नहीं।
फ्रेंड नॉट का अर्थ होता है नहीं, और स्लाइटली जो है <coughs> फ्रेंड, स्लाइटली को देख लेते हैं फ्रेंड, स्लाइटली का अर्थ होता है थोड़ा, ठीक है फ्रेंड, थोड़ा। तो इसे आप कह सकते हैं समवाट, समवाट, इसे ग्रेजुअली भी कह सकते हैं फ्रेंड, ग्रेजुअली। इसे फ्रेंड आप कह सकते हैं फिलेबिली, फिलेबली भी कह सकते हैं फ्रेंड, इंच मील भी कह सकते हैं फ्रेंड इसे, इंच मील, ठीक है फ्रेंड। तो अब इसका राइट आंसर क्या होगा, ए बी सी डी क्या होगा, फटाफट बताइए। जी हाँ फ्रेंड, इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर एट का वो होगा slightly. After a recent mild paralytic attack his movement are slightly restricted, otherwise he is still very active. तो D is the right answer. Next question guys, आपकी अपनी स्क्रीन पर। The prisoner released on dead dash for good behaviour, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, अब probation, B bail, probation, bail, parole, guarantee, guarantee क्या होगा फ्रेंड। तो देखिए फ्रेंड, प्रोबेशन का अर्थ होता है परिवीक्षा, क्या होता है, परिवीक्षा, ठीक है फ्रेंड। और बेल का अर्थ होता है जमानत, बेल का अर्थ होता है जमानत, क्या होता है, जमानत, ठीक है। इसको आप गेज कह सकते हैं, गेज। इसे आप सेरोगेट कह सकते हैं, सेरोगेट, ठीक है। श्योरिटी कह सकते हैं इसे, श्योरिटी, श्योरिटी, ठीक है। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है पैरोल। पैरोल का अर्थ होता है फ्रेंड, सॉरी ये पैरोल नहीं है, ये पैरेड है फ्रेंड, ठीक है। पैरेड का अर्थ होता है मार्च, क्या होता है, मार्च, मैनिफेस्टेशन, मैनिफेस्टेशन, ठीक है। और अगला वर्ड है फ्रेंड गारंटी। गारंटी का अर्थ होता है <coughs> वारंटी। ये हो गया हमारा गारंटी, गारंटी। तो आप इसे मॉर्टगेज भी कह सकते हैं, मॉर्टगेज, हैस्टेज भी कह सकते हैं, हैस्टेज, प्लेज भी कह सकते हैं, प्लेज। श्योरिटी भी इसके लिए आप कह सकते हैं, श्योरिटी फ्रेंड। इसके लिए आप बार फेयर भी कह सकते हैं फ्रेंड, बार फेयर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन में राइट आंसर क्या होगा? The prisoner released on, sorry, release on parole. तो सॉरी, इसका जो राइट आंसर होगा वो सी पैरोल होगा। मैंने यहाँ पैरेड पढ़ाया था आपको, सॉरी इसके लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं आपकी अपनी स्क्रीन पर। Makhan is to dash dash as far as his food habits are concern. तो इंजॉयबल आएगा, फास्टिडियस आएगा, तो यहाँ पर क्यूरियस आएगा, इंटरेस्टिंग आएगा, क्या आएगा? क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड? तो अब हम इसके एक एक वर्ड पर चर्चा कर लेते हैं फ्रेंड। पहला वर्ड है इंजॉयबल। तो इंजॉयबल का अर्थ होता है सुखद। क्या होता है फ्रेंड? सुखद, ठीक है। सुखद को आप इंग्लिश में प्लाउसी, प्लाउसीबल भी कह सकते हैं फ्रेंड इसे। चांसी, चांसी एक वर्ड आता है। कॉम्फी, कॉम्फी कह सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। इसके बाद अगला जो वर्ड है वो फास्टिडियस। फास्टिडियस का अर्थ होता है दुराध्य, दुराध्य, ठीक है। तो इसको आप, एक वर्ड है स्क्रपुलस, कार्निवोरस कह सकते हैं इसे, कार्निवोरस कह सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। अगला वर्ड है फ्रेंड क्यूरियस। क्यूरियस का अर्थ होता है जिज्ञासु, जिज्ञासु, जिज्ञासु को आप उत्सुक कह सकते हैं। तो एनेक्सियस एक वर्ड है, इसके लिए आता है एनेक्सियस। ईगर एक वर्ड आता है ईगर। एगॉग, फर्वेंट फ्रेंड एक और वर्ड आता है इसके लिए एपिटिएंट, क्या कह सकते हैं फ्रेंड। इसके बाद इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टिंग का अर्थ होता है रोचक, दिलचस्प, दिलचस्प या रोचक, इसे आप दिलचस्प लिख सकते हैं, दिलचस्प फ्रेंड। इसको इंथ्रेलिंग कहते हैं, इंथ्रेलिंग। इसे इनग्रोसिंग कहते हैं फ्रेंड, इनग्रोसिंग।
इसको फ्रेंड नट्टी कहते हैं, नट्टी। इसे जेस्टफुल भी कहते हैं फ्रेंड, जेस्टफुल। इंटरटेनिंग भी कह सकते हैं आप इसे, इंटरटेनिंग। ठीक है फ्रेंड, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर टेन में आप किसके साथ जाएंगे? ए के साथ, बी के साथ, सी के साथ, डी के साथ। जी हाँ फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर दस में किसके साथ जाएंगे? देखिए माखन इज टू फास्टिडियस, क्या आएगा फ्रेंड? टू फास्टिडियस। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो बी होगा। ठीक है, Makhan is too fastidious as far as his food habits are concerned. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है friend, required, sorry, his father keeps all his dead dash papers in a lock and key. तो क्या आएगा? रिक्वायर्ड आएगा, नेसेसरी आएगा, यूजफुल आएगा, कॉन्फिडेंशियल आएगा। देखिए रिक्वायर्ड का अर्थ होता है आवश्यक, इसे आप रिक्विसाइट कह सकते हैं, रिक्विसाइट। इसे आप इन नीड भी कह सकते हैं, एक्सपेक्टेड भी कह सकते हैं फ्रेंड, एक्सपेक्टेड। ठीक है फ्रेंड, नेसेसरी का अर्थ होता है आवश्यक, नेसेसरी आवश्यक, यूजफुल लाभदायक होता है। इसके बाद <coughs> ये वर्ड है कॉन्फिडेंशियल। कॉन्फिडेंशियल को आप गोपनीय कहते हैं, गोपनीय, तो इसे आप प्रोबेबल भी कह सकते हैं फ्रेंड, प्राइवेट भी कह सकते हैं। इसे जो इसका राइट आंसर होगा वो क्या होगा friend? A B C D, इनमें से कौन सा होगा फ्रेंड? फटाफट बताइए क्वेश्चन नंबर इलेवन में राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ फ्रेंड, कॉन्फिडेंशियल आएगा। His father keeps all his confidential paper, क्या आएगा यहाँ पर? Confidential, D is the right answer. चलिए फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपकी अपनी स्क्रीन पर friend. I dash dash you to keep quiet, क्या आएगा friend? Beg to, beg from, beg और बेग फॉर, क्या आएगा? इसका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर होगा बेग टू। जी हाँ फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में beg to, A is the right answer. I beg to you to keep quiet. ठीक है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है question number thirteen, the splendour of the Himalayas beggars its description आएगा, नीड्स नो डिस्क्रिप्शन आएगा, इज सो चार्मिंग, इंस्पायर्स आएगा, क्या आएगा फ्रेंड? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में हम जाएंगे ए के साथ, A is the right answer. ठीक है फ्रेंड, चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपकी अपनी screen.
Every candidate has every candidate has to poll a minimum number of votes in order to avoid deadness of his security. तो क्या आएगा friend? Penalty, conciliation, sorry cancellation, forfeiture, loss, क्या आएगा? तो देखिए पेनल्टी का अर्थ होता है दंड, ठीक है फ्रेंड। तो पेनल्टी को हम एमरी एमरिक सीमेंट भी कह सकते हैं, एमर सीमेंट, सॉरी एमरिकमेंट, ठीक है फ्रेंड। इसे चेस्टाइसमेंट भी कह सकते हैं, चेस्टिस या चेस्टाइसमेंट भी कह सकते हैं, मुल मल्क भी कह सकते हैं फ्रेंड। इसके बाद कैंसिलेशन, कैंसिलेशन का अर्थ होता है रद्द, रद्द। तो जब रद्द है तो फ्रेंड इसे आप रेसिशन भी कह सकते हैं, डिफिशेंस भी कह सकते हैं, डेफियंस या डेफिशिएंस, सॉरी डेफिशिएंस भी कह सकते हैं। इसके बाद फोर फीचर की बात कर लेते हैं। फोर फीचर को फ्रेंड हम कहते हैं जब्त। क्या कहते हैं? जब्त। तो जब्त की बात होगी तो यहाँ हम सीज्योर एक वर्ड आता है, सीज्योर कह सकते हैं। दूसरा एक वर्ड आता है कैनफी, कैनफिस्केशन कह सकते हैं फ्रेंड। डिस्ट्रेंट, डिस्ट्रेंट एक वर्ड आता है, आप इसके लिए डिस्ट्रेंट कह सकते हैं। एक और वर्ड आता है फ्रेंड एक्सप्रोप्रिएशन, एक्सप्रोप्रिएशन कह सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। अगला जो वर्ड है वो लॉस है, यानी हानि है, तो आप आ, कुछ भी कह सकते हैं इसके लिए। तो अब ये देखिए, बताइए इसका पेनाल्टी आएगा, कैंसिलेशन आएगा, फॉर फीचर आएगा, लॉस आएगा, क्या आएगा फ्रेंड? क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर क्या होगा? देखिए फ्रेंड, फोर फीचर का अर्थ होता है जब्त, तो बिल्कुल जमानत जब्त हो जाती है लोगों की, तो यहाँ पर आपका C is the right answer. अगला क्वेश्चन आपकी अपनी स्क्रीन पे guys. Rahul stood dead dash as a rock and face the challenge. क्या आएगा friend? Quiet, strong, solid, firm. देखिए क्वाइट का अर्थ होता है फ्रेंड शांत, क्या होता है? शांत। इसे सीरीन कह सकते हैं आप, सीरीन।
ट्रैंक्वाइल भी कह सकते हैं इसे, क्या कह सकते हैं? ट्रैंक्वाइल। ठीक है फ्रेंड, इसके देखिए स्ट्रांग मजबूत होता है, सॉलिड ठोस होता है, फर्म जो है वो दृढ़ होता है। तो इसका जो फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है इसका राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ बिल्कुल फर्म आएगा, राहुल स्टूड फर्म। ठीक है फ्रेंड, तो D is the right answer. Next question देख लेते हैं sixteen, his mother upset the kettle या kettle of boiling water and that dash her right hand badly. तो फ्रेंड देखिए वुंडेड आएगा, सीजल्ड आएगा, स्कॉर्च्ड आएगा, स्कैल्डेड आएगा, क्या आएगा? देखिए वुंडेड का अर्थ होता है घायल, सीजल्ड जो सिजल्ड है इसका अर्थ होता है झुलसा हुआ। क्या होता है फ्रेंड? झुलसा <coughs> झुलसा हुआ। इसे आप स्प्यूटर, स्प्यूल्टर, स्प्यूल्टर कह सकते हैं या इफरबेस कह सकते हैं, इफर बेस कह सकते हैं। ठीक है, इसके बाद स्क्रॉच, स्क्रॉच का अर्थ भी झुलसा हुआ है और स्कल्ट, स्कैल्डेड का अर्थ भी जला हुआ या झुलसा हुआ हो सकता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का वो क्या होगा? देखिए स्कैल्डेड आएगा इसका, जला हुआ। ठीक है, क्या आएगा? डी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो राइट आंसर होगा वो हमारा डी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। Please do not an that dash an offer made by the chairman, refrain, refute, refuse और या रिफ्यूज। क्या आएगा फ्रेंड? देखिए रिफ्रेन का अर्थ होता है रोकना, रिफ्रेन का क्या अर्थ होता है? रोकना। ठीक है, अब रोकने को आप चोक कह सकते हैं, चोक कि चोक हो गया। स्टड कह सकते हैं, स्टड, ये रेफरेंट की बात कर रहा हूँ, स्टड कह सकते हैं, स्ट्रट कह सकते हैं फ्रेंड, प्रॉप कह सकते हैं, प्रॉप, बटरेस भी कह सकते हैं फ्रेंड, बटरेस। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद रिफ्यूट का अर्थ होता है खंडन, रिफ्यूट का अर्थ होता है खंडन। ठीक है, जब खंडन की बात आती है तो कॉन्फ्यूट भी कह सकते हैं इसे आप, कॉन्फ्यूट, रिब्यूट भी कह सकते हैं फ्रेंड, रिब्यूट, डेफिलेट भी कह सकते हैं, डेफिलेट, नेग्लेक्ट, निगेट भी कह सकते हैं फ्रेंड, निगेट। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद रिफ्यूज की बात आती है। रिफ्यूज, रिफ्यूज का अर्थ होता है इनकार करना, अस्वीकार करना, अस्वीकार करना। ठीक है, तो आप इसे ट्रेस कह सकते हैं, ट्रेस, इसे आप रिमेनेट, रिमेनेंट भी कह सकते हैं आप इसे, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद रिफ्यूज का अर्थ है शरण, शरण को आप निश भी कह सकते हैं, निश। हार्बर कह सकते हैं, हार्बर, ठीक है। शेल्टर कह सकते हैं, शेल्टर, शरण देना, शेल्टर। तो क्या होगा friend, please do not dash an offer made by the chairman. तो क्या आएगा, 17 का राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ फ्रेंड, रिफ्यूज आएगा। क्या आएगा friend, refuse, C is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी अपनी स्क्रीन पर, the government has, oh sorry, the government is confident that the standard of the living will given to that dash again soon. Revive, revive, lift, flourish, rise. क्या आएगा फ्रेंड? देखिए रिवाइव का अर्थ होता है पुनर्जीवित। क्या होता है? पुनर्जीवित, ठीक है। लिफ्ट का अर्थ होता है उठना, फ्लोरिश का अर्थ है फल फूल, फलना फूलना, फलना फूलना, और राइज का अर्थ भी उठना है। तो ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 18 में आप किसके साथ जाएंगे? जी हाँ, rise, rise is the right one. जी हाँ friend, D is the right answer. Next question देख लेते हैं 19, sharing heavy responsibilities with the colleagues does not involve loss of prestige और dash of the authority of institute's head. तो क्या आएगा फ्रेंड इसका? डिटीरियोरेशन आएगा, डिक्रीज आएगा, डिमिन्यूशन आएगा या लॉस आएगा? क्या आएगा फ्रेंड? देखिए डिटीरियोरेशन का अर्थ होता है बिगाड़ना, इसका अर्थ होता है बिगाड़ना, ठीक है। इसे आप एबेटमेंट भी कह सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। इसे आप डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन भी कह सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद में डिक्रीज, डिक्रीज का अर्थ होता है अनत-, अवनति यानी घटना, डिमिन्यूशन का अर्थ होता है कमी, रिडक्शन, लॉस का अर्थ होता है हानि। तो इन तीन में से राइट आंसर कौन सा होगा? 19 का राइट आंसर कौन सा होगा फ्रेंड? फटाफट बताइए, 19 का राइट आंसर कौन सा होगा? जी हाँ फ्रेंड, इसमें लॉस आएगा, ठीक है।
D is the right answer. ठीक है, ओ सॉरी, इसका जो राइट आंसर होगा वो डिमिन्यूशन आएगा, C, C is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The problem, the problem of proliferation of nuclear arms is never going to be solved unless the two super powers agree to that dash <coughs> sorry a solution, understand each other, sit together, meet halfway. तो देखिए, अ सॉल्यूशन का अर्थ होता है समाधान और अंडरस्टैंड ईच अदर का मतलब होता है एक दूसरे को समझना, सिट टुगेदर होता है साथ बैठना, मीट हाफ वे आधे रास्ते में मिलना। तो अब आप फटाफट ट्वेंटी में राइट आंसर कौन सा होगा ये बताइए। जी हाँ, ट्वेंटी का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो होगा हमारा सी। क्या होगा फ्रेंड? सी, सिट टुगेदर। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन्हें फटाफट तैयार कीजिए, नोट डाउन कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, your case is so unique that I am not getting any dash to support it. तो क्या आएगा? रीजन, हेल्प, हैपनिंग, प्रेसिडेंट। देखिए, रीजन का अर्थ होता है कारण, हेल्प का अर्थ होता है सहायता, हैपनिंग का अर्थ होता है घटना और प्रेसिडेंट का अर्थ होता है मिसाल। तो क्या आएगा फ्रेंड? ट्वेंटी वन का राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ, सी आएगा इसका, happening. C is the right answer. Question number twenty two पे चलते हैं। Take possession of all records immediately lest they should be dead dash with. तो क्या आएगा फ्रेंड? टेम्परेट, टेम्परेट आएगा, डिस्ट्रॉयड, मैन हैंडल्ड, मिसमैच, मिसहैंडल्ड। क्या आएगा? देखिए, टेम्परेट का अर्थ होता है चिड़चिड़ा। क्या होता है? चिड़चिड़ा, ठीक है। और डिस्ट्रॉयड का अर्थ होता है नष्ट किया। इसके बाद में मैन हैंडेड का अर्थ होता है हाथापाई, हाथा, हाथा पाई, मैन हैंडेड का। तो आप इसे स्लग कह सकते हैं, इंग्लिश में स्लग, हाथापाई को स्लग भी कह सकते हैं, मॉल कह सकते हैं, मॉल कह सकते हैं, ड्रब कह सकते हैं, ड्रब।
और फ्रेंड इसे सिंगल भी कह सकते हैं, S H I N G L, ठीक है फ्रेंड, सिंगल भी कह सकते हैं। इसके बाद मिसहैंडल्ड का अर्थ होता है गलत ढंग से निपटाया, ठीक है। तो अब आप फटाफट इसे बताइए क्वेश्चन नंबर 22 में राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ फ्रेंड, डी होगा, mishandled, D is the right answer. Take possession, तो इसका जो राइट आंसर होगा take sorry take possessions of the records immediately lest they should be mishandled with, ठीक है friend. Question number 22, let us take him upon his word, I see no room for any dash in the matter. क्या आएगा? डुप्लिसिटी, डेविएशन, सिनिकिज्म, डिफरेंस। क्या होगा इसका राइट आंसर? देखिए डुप्लिसिटी का अर्थ होता है कपट, डुप्लिसिटी का अर्थ क्या होता है? कपट। तो आप इसे, इसे हिपोक्रेसी कह सकते हैं, हिपोक्रेसी। इसे स्ट्रेटजेम कह सकते हैं, स्ट्रेटाजेम, फ्लेम, फ्लेम कह सकते हैं, सोफिस्टिकेशन भी कह सकते हैं फ्रेंड, सोफिस्टिकेशन, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद डेविएशन का अर्थ होता है फ्रेंड विचलना, जिसे डिवर्जेंस कह सकते हैं, डिवर्जेंस, डी डिवर्जेंस कह सकते हैं, विचलना। सिनिकिज्म का अर्थ होता है कुटिल, कुटिलता। क्या होता है? कुटिलता। इसे फास्टिडियस भी कह सकते हैं। और फ्रेंड डिफरेंस का अर्थ होता है अंतर, डिस्टिंक्शन, स्पेसिंग, डिस्पैरिटी, ठीक है। तो क्या होगा? ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। क्वेश्चन नंबर 23 में आप किसके साथ जाएंगे? जी हाँ फ्रेंड, डिफरेंस होगा, D is the right answer. चलिए फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number 24, the arguments put, the dash argument put forth for not disclosing the facts did not impress anybody. तो क्या आएगा फ्रेंड? इंटेम्परेट, इंटेम्परेट आएगा, इंटेम्परेट भी आएगा, स्प्यूरियस आएगा, स्पेसियस आएगा, कन्विंसिंग आएगा। क्या आएगा फ्रेंड? देखिए इसके एक एक वर्ड पे हम चर्चा कर लेते हैं। पहले इंटेम्परेट को कहते हैं असंयमी, असंयमी, जो संयम ना बरतता हो, तो आप इसको इंग्लिश में इनकॉन्टिनेंट कह सकते हैं, अनरेस्टोरेशन कह सकते हैं, एंड एंड रेस्टोरेंट कह सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद में स्प्यूरियस, स्प्यूरियस जो वर्ड है इसे कहते हैं हम जाली। क्या कहते हैं इसे? जाली, ठीक है। इसे आप बोगस कह सकते हैं, बोगस, फर्जी, ठीक है। इसे फोनी, इसे हम फोनी भी कह सकते हैं। इसे स्नाइड भी कहते हैं, स्नाइड, ठीक है फ्रेंड, स्नाइड भी कहते हैं। अगला जो वर्ड है वो कन्विंसिंग है। कन्विंसिंग को हम कहते हैं फ्रेंड, सॉरी, अगला वर्ड है स्पेसियस, इसको दिखाउआ कहते हैं, दिखाउआ, ठीक है, दिखाउआ। फ्लोरिड बोल सकते हैं, फ्लोरिड। गाउडी, गाउडी गे कह सकते हैं, गे, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद में कन्विंसिंग जो वर्ड है, कन्विंसिंग, कन्विंसिंग का अर्थ होता है ठोस यानी सॉलिड, सॉलिड कह सकते हैं इसे। कॉन्क्रीट, कॉन्क्रीट कह सकते हैं। कोजेंट, कोजेंट कह सकते हैं। सबस्टेंशियल भी कह सकते हैं, सबस्टेंशियल, ठीक है फ्रेंड। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा, क्या होगा? फटाफट बताइए। 24 क्वेश्चन में आप किसके साथ जाएंगे? जी हाँ, 24 क्वेश्चन का जो आंसर होगा इनटेम्परेट होगा, A, A is the right answer, ठीक है फ्रेंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी अपनी स्क्रीन पर। Director he said would dash dash the matter at once, क्या आएगा? Invigilate, explore, <coughs> sorry, investigate, survey. क्या होगा फ्रेंड? फटाफट बताइए। देखिए इन्विजिलेट का अर्थ होता है निरीक्षण कार्य करना, एक्सप्लोर का होता है अन्वेषण करना, जिसे हम अनरीत कह सकते हैं, अनरीत, सीख कह सकते हैं, सीख, ठीक है फ्रेंड। इन्वेस्टिगेशन का अर्थ होता है, इन्वेस्टिगेट का अर्थ होता है जांच करना, सर्वे तो निरीक्षण करना है ही फ्रेंड। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? 25 में हम जाएंगे बी के साथ में, एक्सप्लोर। क्या होगा फ्रेंड? एक्सप्लोर, अन्वेषण करना, ठीक है। तो B is the right answer.
फ्रेंड, वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और एक बात और कह दें फ्रेंड, नया साल आने वाला है, आप एक बेहतर मन से अपनी तैयारी कीजिए, इस नए वर्ष में एक नए मुकाम तक पहुंचिए और मैं आपके साथ अपने इस चैनल के माध्यम से रहूँगा। प्लीज़ आप मेरा साथ दीजिए, मैं आपका साथ दूंगा और जब हम मिलेंगे तभी हम कामयाबी की बुलंदियों को छू सकेंगे, झंडे गाड़ सकेंगे। ठीक है फ्रेंड, मेरा एक बार फिर से आप लोगों से पुनः अनुरोध है, लगे रहिए हमारे साथ। Thanks for watching.